Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे assistant loco pilot की इसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। Indian Railway में अगर आप assistant loco pilot या शॉर्ट में ALP कहा जाता है, अगर आप Indian Railway में assistant loco pilot बनना चाहते हैं तो इसके लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन या मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड रहती है। जो कैंडिडेट नहीं जानते हैं assistant loco pilot क्या होता है तो मैं आपको बता दूं, Indian Railway या रेलवे में जो ऑपरेट करते हैं ट्रेन को उनको कहते हैं loco pilot. ओके, जो ट्रेन ड्राइवर होते हैं उनको loco pilot कहते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर assistant loco pilot बता रही हूँ because जब भर्ती की जाती है loco pilot के लिए तो डायरेक्ट loco pilot पोस्ट पर भर्ती नहीं आती है, assistant loco pilot पोस्ट पर भर्ती आती है। जब आप assistant loco pilot पोस्ट पर भर्ती होते हैं तो उसके कुछ टाइमिंग के बाद, कुछ सालों के बाद आप loco pilot बनते हैं। ओके, सो अगर आप भी ट्रेन में ड्राइवर या loco pilot बनना चाहते हैं तो आपको assistant loco pilot का एग्ज़ाम देना होता है। लेकिन इसके लिए eligibilty kya hai, वैसे तो बहुत से आ, लोगों को पता रहता है कि इसमें आईटीआई चाहिए रहता है और मिनिमम क्वालिफिकेशन में अगर हम बात करेंगे तो, लेकिन इसमें आईटीआई किस ट्रेड से करना चाहिए ये इस इसको लेकर के काफ़ी कंफ्यूजन रहता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में उन सभी ट्रेड्स के नेम बताऊंगी, सारे trade list मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करूंगी जिनसे आप अगर आईटीआई कोर्स करते हैं तो assistant loco pilot के लिए आप एलिजिबल होते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आप आईटीआई नहीं करते हैं तो क्या diploma होल्डर्स जो रहते हैं या इंजीनियरिंग में जिन्होंने बैचलर डिग्री की हुई है या डिप्लोमा किया हुआ है, क्या वो यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं या नहीं। सो, इसकी जो क्वालिफिकेशन को लेकर के आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर होंगे। अगर आप भी assistant loco pilot बनना चाहते हैं Indian Railway में तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आपको सारी जो भी इसेंशियल क्वालिफिकेशन है आपको इस वीडियो से सारी जानकारी मिल जाएगी। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मिनिमम क्वालिफिकेशन, तो assistant loco pilot बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन में आपका सबसे पहले टेंथ पास ज़रूरी है, कम से कम आपका टेंथ पास ज़रूरी है। उसके साथ आईटीआई कोर्स आपका किया होना चाहिए। ये जो मैं इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कर रही हूँ, ये लास्ट टाइम जो वैकेंसीज आई थी उसके बेसिस पर आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। सो, आगे जब भी इसकी वैकेंसीज आएंगी, जब भी इसका नोटिफिकेशन रिलीज होगा तो हम एक बार उसमें भी क्लियर कर लेंगे। ओके, सो इसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है वो है टेंथ पास एंड आईटीआई साथ में आपका होना चाहिए। आईटीआई किया हुआ हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आईटीआई आपने किससे किया हो, क्या एनसीवीटी से किया हो या एससीवीटी से, दोनों में से किसी एक से होता है मान या दोनों से मान होता है। तो यहाँ पर हम अगर एनसीवीटी और एससीवीटी की बात करें तो आईटीआई आपने किसी से भी किया हो, एनसीवीटी से या एससीवीटी से, दोनों से ही मान्य होता है। दोनों से ही अगर आपने किसी से भी किया है आप assistant loco pilot के लिए एलिजिबल होते हैं। जब भी वैकेंसीज आए आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अब हम बात करेंगे इसके ट्रेड्स के बारे में। कौन कौन से ट्रेड्स हैं जिनसे अगर आप आईटीआई करते हैं तो assistant loco pilot आप बन सकते हैं। इसके अलावा अदर किसी ट्रेड से आप आईटीआई करेंगे तो assistant loco pilot के लिए आप एलिजिबल नहीं होते। ओके, सो चलिए मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रही हूँ लास्ट टाइम जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था उसके बेस पर है। नेक्स्ट जब भी नोटिफिकेशन आएगा हम उसमें भी क्लियर करेंगे, लेकिन अभी मैं आपको बता दूं यहाँ पर ट्रेड्स कौन-कौन से रिक्वायर्ड रहते हैं। आप इनमें से किसी भी ट्रेड से अपना आईटीआई कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपका टेंथ पास होना जरूरी है, उसके साथ में आपके पास आईटीआई जरूरी है। तो आईटीआई भी आपका एनसीवीटी या एससीवीटी दोनों में से किसी से भी किया हो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। अब अगर हम बात करें, अ, ट्रेड्स की, तो coil winder, electrician, electronics mechanic, fitter, heat engine, instrument mechanic, machinist, mechanic diesel, mechanic motor vehicle, wheelwright maintenance mechanic, man, uh, mechanic radio and TV, refrigeration and air conditioning, mechanic and tractor mechanic, turner या वायरमैन। ये लगभग 15 ट्रेड्स हैं, 15 ट्रेड्स हैं। इनमें से अगर आपने किसी से भी आईटीआई कोर्स किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं, assistant loco pilot के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अप्रेंटिसशिप भी किया हुआ है, हो सकता है आपने टेंथ किया है, आईटीआई किया, उसके बाद आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो भी ट्रेड्स आपको बताए हैं उन ट्रेड से अगर आपने अप्रेंटिसशिप लिया हुआ है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम डिप्लोमा की बात करेंगे कि इंजीनियरिंग में अगर आपने डिप्लोमा लिया हुआ है या आपने बैचलर डिग्री ली हुई है तो क्या आप, अ, assistant loco pilot के लिए एलिजिबल होते हैं या नहीं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं 3 years diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile engineering या combination of various stream of this engineering discipline, इनमें से कॉम्बिनेशन पर है। अगर आपका 3 साल का डिप्लोमा तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, assistant loco pilot के लिए आप एलिजिबल होते हैं। इसके अलावा अगर आपने डिग्री की बात करें, आपने इंजीनियरिंग में डिग्री ली हुई है तो क्या आप अप्लाई कर सकते हैं? तो degree in the engineering discipline as above will also be acceptable. So आप ऊपर जो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं जो डिसिप्लिन है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल्स इंजीनियरिंग, अगर इसमें आपने डिग्री भी ली हुई है ना तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल होते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सो ट्रेड्स के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, इसकी eligibilty. अगर हम ओवरऑल बात करें तो assistant loco pilot बनने के लिए आपका कम से कम टेंथ पास ज़रूरी है और टेंथ के साथ में आपने आईटीआई किया हुआ हो। आईटीआई के ट्रेड्स मैंने आपको बता दिए हैं, 15 आईटीआई के ट्रेड्स हैं जिनमें से आपने किसी से भी एक से आपने अपना आईटीआई किया हो।
अगर आपने आईटीआई नहीं किया है और आपने डिप्लोमा किया है थ्री ईयर का, तीन साल का डिप्लोमा अगर आपने mechanical, electrical, electronics, automobiles engineering में किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने डिप्लोमा भी नहीं किया है, आपके पास तो डिग्री है इंजीनियरिंग की, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिग्री ली हुई है इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल या ऑटोमोबाइल से, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो असिस्टेंट लोको पायलट बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन मैंने आपको सारे पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर कर दिए, डिप्लोमा डिप्लोमा को लेकर के, आईटीआई को लेकर के एंड इंजीनियरिंग में डिग्री को लेकर के सारे यहाँ पर आपके डाउट्स क्लियर कर दिए। अब अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक क्वालिफिकेशन है तो आप Indian Railway में असिस्टेंट लोको पायलट बन सकते हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप चाहें तो इसको शेयर भी कर सकते हैं। Thank you.